हेलो स्टूडेंट, इससे पहले हम लोग Lightning Arrester की बात कर रहे थे और अब हम लोग Surge Obserber या इसी को सर्ज मॉडिफायर कहा जाता है, इसके बारे में जानेंगे। तो थोड़ा सा अंतर है, इसको आपको अच्छे से समझना है। अब तक हम लोग Lightning Arrester की बात कर रहे थे। Lightning Arrester के अंदर क्या होता था, लाइटनिंग को हम लोग कैच करके पकड़ के उसको अर्थ के अंदर, ग्राउंड के अंदर भेजते थे। तो जो Lightning Arrester है उसको हम लोग सर्ज डाइवर्टर कहते हैं। क्या कहा जाएगा? सर्ज डाइवर्टर, यानी इक्विपमेंट से को प्रोटेक्ट करना और सर्ज को अर्थ के अंदर डाइवर्ट कर देना। लेकिन उसके अंदर कोई अर्थ यानी सर्ज को ऑब्जर्व या सर्ज की इफेक्ट को कम करने का व्यवस्था नहीं था। लेकिन अब जिस इक्विपमेंट की बात कर रहे हैं ये क्या कर रहा है, सर्ज को ऑब्जर्व या सर्ज को ऑब्जर्व कर लेगा पूरी तरह से, या सर्ज की इफेक्ट को कम करेगा। यानी सर्ज का जो एनर्जी है आपका ओवर ट्रांजिएंट के सिस्टम में जो वेव जनरेट हो रहा है उसका जो एनर्जी है, सर्ज एनर्जी, उस एनर्जी को आपका इफेक्ट को कम करना, रिड्यूस करना इस इक्विपमेंट का काम है, जिसको हम लोग Surge Obserber या सर्ज मॉडिफायर कहते हैं। यानी सर्ज की इफेक्ट को, प्रभाव को, उसके एनर्जी को वेस्ट करना, व्यर्थ करना, ताकि कम से कम एनर्जी आपका क्या हो सके, अर्थ तक जा सके। तो हम लोग क्या व्यवस्था किए हुए हैं उसको समझिए। तो मान के चल रहे हैं यहाँ पर कोई ट्रांसफार्मर, ये जो इक्विपमेंट दिख रहा है इसी को हम लोग Surge Obserber या सर्ज मॉडिफायर करते हैं। तो यहाँ पर हमने ट्रांसफार्मर दिखाया हुआ है जिसको हमको प्रोटेक्ट करना है सर्ज से, यानी आपका ट्रांजिएंट वोल्टेज या ओवर वोल्टेज से। तो लाइन है, लाइन के पैरेलल में हमने ये जो व्यवस्था किया हुआ है इसी व्यवस्था को क्या कहा जा रहा है, Surge Obserber कहा जा रहा है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लगाए हुए हैं, एक रेसिस्टर लगाए हुए हैं और दूसरा कैपेसिटर लगाए हुए हैं। और हमको मालूम है कि कैपेसिटर क्या है आपका, कैपेसिटर के अक्रॉस जो रिएक्टेंस होता है उसी को कैपेसिटिव रिएक्टेंस कहते हैं, जिसका formula one by two pi F C होता है। इसका मतलब क्या होता है कि यदि नॉर्मल आपका सिचुएशन है, यानी रेटेड वैल्यू पर सारा काम कर रहा है, तो जो हमारी पावर फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज होती है उसकी वैल्यू आपका ट्रांजिएंट की तुलना में बहुत कम होता है। तो नॉर्मल फ्रीक्वेंसी पर क्या होगा, ये इसकी जो आपका एक्सी की वैल्यू है ये क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा। ठीक है, एक्सी की वैल्यू यानी अपोजिशन ऑफ करंट क्या है, बहुत ज़्यादा है, और इतना ज़्यादा कि ये क्या करेगा आपका एज ए ओपन सर्किट काम करेगा और यहाँ पर कोई भी करंट आपका अर्थ तक नहीं आएगा। ठीक है, ये पहला बात, यानी ये नॉर्मल कंडीशन के अंदर है, सारा चीज सिस्टम के अंदर नॉर्मल है, normal voltage, normal supply, normal frequency पर आपका सिस्टम काम कर रहा है तब। लेकिन जैसे ही क्या हो जाता है, ओवर वोल्टेज, सर्ज की स्थिति आ जाती है, आपका ट्रांजिएंट पीरियड, ट्रांजिएंट आपका आकर हो जाता है, तो सर्ज की स्थिति में क्या होगा आपका, ये जो आपका एक फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है ये फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या होगी, बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी, क्योंकि सर्ज अकर हो गया है। तो जब आपकी फ्रीक्वेंसी की वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है तो ये क्या करेगा आपका यहाँ पर जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस है उसकी वैल्यू बहुत मिनिमम हो जाएगी और ये एज ए शॉर्ट सर्किट काम करने लगेगा। ठीक है, ये एज ए शॉर्ट सर्किट काम करेगा, यानी सर्ज आपका सारा का सारा क्या होगा, अर्थ के अंदर जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या लगा दिया हम लोग, एक रेसिस्टर लगा दिया है, जिस रेसिस्टर की सहायता से क्या होगा, इसकी वैल्यू हाई रखेंगे ताकि आपका जो सर्ज अर्थ के अंदर जा रहा है, ये अर्थ के अंदर जाते समय जो सर्ज की एनर्जी है इसको डिसिपेट कर सके, इसको आपका व्यर्थ कर सके, बर्बाद कर सके। तो ये आपका सर्ज जब अर्थ के अंदर जाएगा तो उसके एनर्जी को ये आपका डिसिपेट करेगा, आपका एनर्जी को वेस्ट करेगा। तो ये आपका क्या है, पूरा इक्विपमेंट मिलाकर आपका क्या कहलाता है, Surge Obserber कहलाता है, या इसी को सर्ज मॉडिफायर भी कहते हैं। इसी का दूसरा आपका यहाँ पर अरेंजमेंट दिखाया गया, इस तरह का भी आपका Surge Obserber बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर क्या लगाए हुए हैं हम लोग, इंडक्टर लगाए हुए और रेसिस्टर लगा हुआ। तो नॉर्मल स्थिति पर हमको मालूम है एक्सएल का फॉर्मूला क्या होगा, XL equal to two pi F L, और आपका फ्रीक्वेंसी की वैल्यू, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी जो है उसकी वैल्यू कम होती है, यानी आपका यहाँ पर अपोजिशन है ये कम होगा और करंट आपका इंडक्टर के क्रॉस होता हुआ ट्रांसफार्मर तक जाएगा, यानी नॉर्मल सप्लाई आपकी ट्रांसफार्मर तक जा रही है। लेकिन जैसे ही आपका ट्रांजिएंट पीरियड हो जाता है, सर्ज की स्थिति आ जाती है, तो सर्ज की स्थिति में आपका क्या होगा, जैसे ही फ्रीक्वेंसी की वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो वहाँ पर एक्सएल की वैल्यू क्या होगी, एक्सएल की value opposition of current due to the inductance इसका हो जाएगा, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा इंडक्टिव रिएक्टेंस, जिसकी वजह से ये अब क्या एज ए ओपन सर्किट काम करने के लिए, यानी कि ये अब करंट को पास होने नहीं देगा। अब जो है करंट सर्ज वो कहाँ से जाएगा, तो सर्ज आपका रेसिस्टर से क्रॉस होता हुआ जाएगा। और यहाँ पर इतना हाई रेसिस्टेंस हम लोग लगा दें कि सर्ज इसके क्रॉस से जब होता हुआ जाएगा तो यहाँ पर ये आपका क्या ओपन सर्किट की तरह काम करने लगेगा और सर्ज जब रेसिस्टर के क्रॉस होने होके जाएगा तो यहाँ पर आपका सर्ज क्या होगा, रेसिस्टर के क्रॉस जाने से आपका सर्ज आपका डिसिपेट होगा, उसकी एनर्जी आपकी वेस्ट होगी और एक तरह से आपका सर्ज का जो प्रभाव है वो प्रभाव बिल्कुल रिड्यूस हो जाएगा। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, Surge Obserber कहते हैं, या सर्ज को मॉडिफायर, यानी सर्ज आपका मॉडिफाई हो गया, उसकी वैल्यू घट गई है, अब आपका इक्विपमेंट को कोई डैमेज या इक्विपमेंट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ये आपका सर्ज मॉडिफायर या Surge Obserber का डायग्राम था जिसको हमने बताया। अब इसी का एक दूसरा आपका हाई एडवांस वर्जन है जिसको हम लोग फेरांटी ऑब्जर्वर कहते हैं। ये भी एक प्रकार का Surge Obserber है। तो इसके अंदर क्या व्यवस्था किए हुए हैं, तो जो इक्विपमेंट हमको ट्रांसफार्मर को मान लीजिए कि प्रोटेक्ट करना है। अब ट्रांसफार्मर की बात हर जगह क्यों होती है, तो क्योंकि आपका डायरेक्टली तो अल्टरनेटर लगा हुआ नहीं होगा, ट्रांसमिशन लाइन के साथ क्या होता है आपका ट्रांसफार्मर लगा होता है, और लाइटनिंग का सर्ज का आपका अवस्था कहाँ ट्रांसमिशन के अंदर होगा, तो हमेशा ट्रांसफार्मर की ही बात हम सारे जगह कर रहे हैं।
तो अब हम लोग क्या दिखा दिया है कि ट्रांसमिशन लाइन है, ये ट्रांसमिशन लाइन के साथ आपका पैरेलल के अंदर हमने आपका जो फेरांटी ऑब्जर्वर है ये दिखाया हुआ, और साथ में यहाँ पर आप क्या लगाया है हम लोग, ये पूरा मिलाकर ही आपका क्या कहलाएगा, फेरांटी ऑब्जर्वर कहलाएगा। तो अब देखिए यहाँ पर हम लोग एक एयर कोर चौक लगा दिया, यानी ये एक प्रकार का क्या है, ट्रांसफार्मर है। लेकिन ये ट्रांसफार्मर हम लोग किस लिए लगाया है, ये मेन ट्रांसफार्मर की बात नहीं कर रहे, यहाँ पर जो चौक लगा हुआ है ये आपका ट्रांसफार्मर की तरह काम करेगा, लेकिन ये इसका जो सेकेंडरी साइड होगा वो आपस में शॉर्ट सर्किट होगा। और ये आपका हम लोग इसको क्यों लगाते हैं, तो इससे हम लोग स्टेप अप या स्टेप डाउन करने के लिए लगा रहे हैं, बल्कि केवल और केवल हम लोग इसलिए लगा रहे हैं तो ये ये क्या कर सके, जब आपका ओवर पीरियड यानी ट्रांजिएंट पीरियड हो, सर्ज पीरियड हो, तो उस अवस्था के अंदर ये क्या कर सके, आपके एनर्जी को वेस्ट कर सके, यानी एनर्जी आपका सर्ज का वैल्यू को रिड्यूस कर सके, उसका प्रभाव को कम कर सके। तो किस तरह से काम होगा, तो नॉर्मल अवस्था में के अंदर, यानी ये दोनों का कॉम्बिनेशन एक तरह से समझ लीजिए कि यहाँ पर क्या होगा, आपका एक्सेल की वैल्यू नॉर्मल स्थिति के अंदर आपका जो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कम है, यानी आपका जो एक्सेल होगा XL equal to two pi F L, frequency की वैल्यू कम होने की वजह से यहाँ पर अपोजिशन कम होगा और करंट नॉर्मली आपका क्या होगा, ट्रांसफार्मर की तरफ जाएगा। और यहाँ पर अर्थ के अंदर जाएगा कि नहीं जाएगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या लगा हुआ है, कैपेसिटर लगा हुआ। और कैपेसिटर के केस में अभी हम लोग यहाँ पर बात किया था क्या कि आपका नॉर्मल फ्रीक्वेंसी पर कैपेसिटर के अंदर फ्रीक्वेंसी कम यानी एक्से की वैल्यू ज़्यादा होती है, आपका यहाँ पर XC equal to one बटा टू पाई एफ सी होगा, यानी कि आपकी फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कम होने की वजह से यहाँ पर एक्सी की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी और इतना हाई होगा कि ये ओपन सर्किट की तरह काम करेगा, यानी कोई भी करंट इसके क्रॉस पास नहीं होगा। तो नॉर्मल स्थिति में सारा सप्लाई जो है आपका वो इंडक्टर से होता हुआ आपका ट्रांसफार्मर तक जाएगा और इंडक्टर के क्रॉस आपका बहुत अधिक लॉस नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या है, कम है और एक्सेल की वैल्यू कम है, अपोजिशन कम होगा और आपका ट्रांसफार्मर तक सप्लाई जाएगी। लेकिन जैसे ही आपका एबनॉर्मल कंडीशन होता है, सर्ज की स्थिति आती है, तो सर्ज स्थिति के अंदर क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई होती है। तो हाई फ्रीक्वेंसी के अंदर ये क्या करेगा, आपका एक्सेल की जो वैल्यू है ये बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की वैल्यू हाई होने की वजह से आपका एक्सेल की वैल्यू क्या हो जाएगी, बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी। और एक्सेल की वैल्यू हाई, इसका मतलब क्या कि आपका पोजीशन हाई, जिसकी वजह से जो सर्ज का इफेक्ट है वो क्या हो जाएगा आपका बहुत ज़्यादा यहाँ पर रिड्यूस हो जाएगा, घट जाएगा, ठीक है। और अब क्या है, ये वाला पाथ अब देखिए यहाँ पर कैपेसिटर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू हाई है, तो ये पाथ क्या करने लगेगा, अब आपका फ्रीक्वेंसी की वैल्यू जब हाई होती है तो एक्सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और ये एज ए शॉर्ट सर्किट काम करने का लगेगा और अर्थ के अंदर आपके सर्ज को भेजेगा। और साथ ही साथ रेसिस्टर लगा हुआ है जो भी क्या करेगा आपका अर्थ के यानी जो सर्ज है वो सर्ज एनर्जी को आपका वेस्ट करेगा, डिसिपेट करेगा बाहर, जिसकी वजह से अब आपका बहुत कम सर्ज क्या होगा, अर्थ के अंदर जाएगा और इक्विपमेंट आपका पूरी तरह से क्या हो जाएगा, प्रोटेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह का व्यवस्था जहां पर सर्ज के प्रभाव को कम कर दिया जाता है, सर्ज एनर्जी को डिसिपेट कर दिया जाता है, वेस्ट कर दिया जाता है, तो इसी प्रकार के उपकरण को हम क्या बोलते हैं, Surge Obserber या सर्ज मॉडिफायर बोलते हैं। और उसी के अंदर एक आपका फेरांटी ऑब्जर्वर भी है। तो ये कुल मिलाकर हम लोग Surge Obserber या सर्ज मॉडिफायर से रिलेटेड बात कर लिया। इससे पहले Lightning Arrester से बात किया था, जो Lightning Arrester को हम लोग सर्ज डाइवर्टर कहते हैं, लेकिन ये आपका क्या है, सर्ज आपका ऑब्जर्वर है, जहां पर सर्ज की वैल्यू को रिड्यूस किया जाता है, घटाया जाता है, सर्ज एनर्जी को डिसिपेट किया जाता है। तो I hope आपको दोनों चीज़, Lightning Arrester क्या है और आपका सर्ज डाइवर्टर क्या है, सॉरी या Surge Obserber क्या है, ये आपको क्लियर हो गया हो गया। तो ये सर्ज और Lightning Arrester से रिलेटेड सारी बात हो गई। अब लास्ट सिर्फ आपका हम इस चैप्टर के अंदर इंसुलेशन कोऑर्डिनेशन बचा हुआ है, जो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे। Thank you.